Hello friends, welcome to our YouTube channel Mukesh Mahendra education. आज हम क्लास ट्वेल्थ का इंग्लिश सब्जेक्ट का chapter number third deep water के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर करेंगे, जो कि बहुत बार पूछे गए हैं एग्ज़ाम में और इस बार भी आने के चांसेस हैं। आपको बस ये क्वेश्चन आंसर याद कर लेना है, हंड्रेड परसेंट इसमें से क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आएंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, What is the misadventure that William Douglas speaks about? William Douglas ने कौन सी दुर्घटना के बारे में बताया है? या फिर ये क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जा सकता है, How did the misadventure happen with Douglas? कौन सी दुर्घटना हुई थी मिस्टर मतलब विलियम डगलस के साथ? तो इसका आंसर है, Douglas was sitting alone by the pool and waiting for others. William Douglas जो थे वो अलोन यानी अकेले बैठे हुए थे स्विमिंग पूल के पास और किसी और का इंतज़ार कर रहे थे। A very strong eighteen years old boxer boy come, एक बहुत ही ताकतवर अठारह साल का लड़का और जो कि बॉक्सर होता है वो आता है। He teased Douglas by calling him weak and picked him up in his lap and threw him into the pool. वो विलियम डगलस को बहुत ही दुबला पतला कहते हैं, उन्हें चिढ़ाते हैं और फिर उसे विलियम डगलस को गोद में उठाकर स्विमिंग पूल में फेंक देते हैं। Douglas hit the surface of the water due to which a lot of water entered his nose and mouth. William Douglas जो होते हैं वो पानी को हिट करते हैं और उसके अंदर अपना हाथ पाँव मारते हैं ताकि वो तैर सके, लेकिन वो तैर नहीं पाते हैं, जिसके कारण उनके ना मुंह में और नाक में पानी चला जाता है। Due to his he become completely unconscious, और जिसके कारण वो बिल्कुल ही बेहोश हो जाते हैं। तो इसका आंसर यही था, यही दुर्घटना हुई थी विलियम डगलस के साथ। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Why was Douglas determined to get over his fear of water? जो विलियम डगलस थे वो पानी से अपने डर पर क्यों काबू पाना चाहते थे? तो इसका आंसर है, his fear of water ruined his fishing trips. उन्होंने अपनी जो फिशिंग ट्रिप्स थी वो भी बर्बाद कर दी थी, ठीक है। It deprived him of the joy of canoeing, boating and swimming etcetera. और उन्होंने कैनोइंग और स्विमिंग यानी तैरना और बोटिंग यानी तैर नौका चलाना यानी नाव चलाना, ये सारी चीज़ें छोड़ दी थी। वो बिल्कुल एंजॉय नहीं कर पा रहे थे। हेंस या फिर therefore he made every effort to overcome his fear. इसलिए वो अपने डर पर काबू पाना चाहते थे और अपने डर पर काबू पाने के लिए वो बहुत प्रयास कर रहे थे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
I had an aversion to the water when I was in it. जब मैं पानी में था तो मैं पानी से नफरत करने लगा। सेज डगलस, डगलस ने कहा। When did he started having this aversion and how? वो पानी से कब नफरत करने लगे और कैसे? तो इसका आंसर देखते हैं। This hatred towards water developed in Douglas when he was 2 years old. वह पानी से नफरत तब करने लगे जब वो 2 साल के थे। Once his father took him to California, और उनके पिता कैलिफोर्निया लेकर गए उन्हें। Took them to the beach where the strong waves of the sea engulfed them, जहाँ पर एक समुद्र की तेज़ लहरों, लहर ने उन्हें अपने अंदर समा लिया। He become completely unconscious, वो बिल्कुल बेहोश हो गए थे। When he started breathing a terrible fear gripped him, और उनकी साँसें भी रुक गई थी और उसी के बाद से उन्हें उस पानी के डर ने जकड़ लिया, बहुत ही भयंकर डर ने जकड़ लिया और वो पानी से नफरत करने लगे। I hope आपको समझ आया होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। How did Douglas initially feel when he went to the Y M C A pool? Douglas ने कैसा महसूस किया जब वो Y M C A pool में गए? What made him feel comfortable, और वहाँ पर क्या उन्हें कंफर्टेबल फील हुआ, क्या, अ, क्या चीज़ उन्हें कंफर्टेबल महसूस हुई? तो इसका आंसर देखते हैं। Those fears of childhood and those bad memories of the past came back alive. उनकी जो पुरानी यादें थी, डर था पानी का, वो सारी मेमोरीज वापस उन्हें याद आ गई। However it took some time before he gathered his courage. हालाँकि उन्होंने अपने साहस को फिर से एकजुट किया और सोचा कि वो तैरेंगे, अपने आप को कन्विंस किया। He paddled in the water with the help of his wings, और वो अपने विंग्स की मदद से पानी में पैडल करने लगे। सीइंग अदर बॉयज़, दूसरों लड़कों को देखकर, he started imitating them, same वैसे ही करने लगे। And thus after practising for several days he felt relax, और कुछ दिनों बाद अभ्यास करते करते उन्होंने काफ़ी रिलैक्स फील किया, यानी काफ़ी आराम महसूस किया। फ्रेंड्स, ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे 100% याद कर लेना। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। I was frightened but not yet frightened out of my wits, say Douglas. Which qualities of the speakers are highlighted here and how? Douglas कहते हैं कि मैं डरा हुआ था लेकिन मैं अभी भी अपनी बुद्धि से नहीं डरा था। यहाँ पर जो डगलस ने कहा हैगा उनके कौन से गुण के बारे में बताया गया है और कैसे। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ सकते हैं।
इसे भी हंड्रेड परसेंट याद कर लेना। इसका आंसर देखते हैं। When he went down into the pool, Douglas got scared and nearly drowned. जब डगलस पुल के अंदर जाते हैं तो बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। He hated water and was now filled with terror. और वो पानी से घृणा करते थे और बहुत ज़्यादा डर गए थे। He had remarkable self control. उन्होंने अपने आप को संभाला, सेल्फ कंट्रोल किया, यानी आत्मनियंत्रण किया खुद पर। He used his brain even in crisis and thoughts of a strategy to save himself from drowning. और उन्होंने खुद को डूबने से बचाने के लिए अपने दिमाग का इस्तेमाल करा और इस बारे में सोचने लगे कि मैं खुद को कैसे बचा सकता हूँ और मैं ना डूबूँ। आई होप आपको ये समझ आया होगा। अब हम एक लास्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कौन सा है। On the way down I plan remarks Douglas. Douglas कहते हैं रास्ते में उन्होंने जो योजना बनाई। What plan had he devised and how far did it success. उन्होंने कौन सी योजना बनाई और वो कहाँ तक सक्सेस हुई यानी सफल हुई। तो इसका आंसर देखते हैं। Deciding Douglas made a plan to save himself from drowning. Douglas जो है वो अपने आप को बचाने के लिए डूबने से वो योजना बनाते हैं। He decided to take a big jump when his feet touched the bottom. वो ये सोचते हैं, मतलब डिसाइड करते हैं कि वो एक लंबी छलांग लगाएंगे जब वो बॉटम तक पहुंच जाएंगे। He was hoping to float up to the surface of the water like a cork. Way cork की तरह पानी की सतह पर ऊपर जाने के लिए उम्मीद कर रहे थे। He would then lie flat on it and paddle to the edge of the pool. उसके बाद वह सपाट लेट जाते हैं और, अ, किनारे तक पहुंच जाते हैं। The plan was only partially successful. और जो वो प्लान होता है वो थोड़ा सा ही सक्सेसफुल होता है। He reached the surface twice. वो दो बार पुल के किनारे तक पहुंचते हैं। But every time he swallowed the water and went down. पर हर बार की तरह इस बार भी पानी जो है उन्हें वो नीचे ले जाती हैगी और वो डूबने लगते हैंगे। I hope आपको समझ आ गया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। मिलेंगे अब हम आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।